वहीं धमतरी में दो लोगों की चाकू मार कर हत्या कर दी गए जबकि एक युवा गंभी रूप से घायल है बताया जा रहा है कि कुरूद ब्लॉक के बैंस बोट गाओ में तरदा नेवरा श्वेत्र से बरात आई हुई थी और बरात के स्वागत के दोरान गाओ के रवी कुमार तारक और बराती राकेश कुमार धुव सहित कुछ युवको का किसी बात को लेकर विवाद हो गया विवाद इतना बढ़ा कि कुछ लोगों ने दोनों पर चाकू से हमला कर दिया जिसमें दोनों यूवकों की मौत हो गई वहीं गटना के बाद बराद भी वापस शुली गई फिलाल पुलिस इस मामले की जाच कर गई है धमतवी से व्यभाफ चौधवी की रिपोर्ट वहां पे कल रात को सुचना मिली की मारपीट हुए बराती और बिनामी बीच में वहां पे एक आदमी जिसका नाम राकेश दू है वो मृत पाया गया और एक आदमी घायल था इसका नाम रवीद तारक है वह गाउं का ही है वह ठारा साल का लड़का है वह लगबग वह तो भठेना अपिटल लेके तो उसको भी चाकू लगाता है उसकी मिप्की हो चुकी है अभी बिनासारे में अभी उभी और जान चल रही है तो जिचना में जैस्ता आएगा क्लियर नहीं कि शाहिए बात को लेके या कुछ इसी बात बहुत को लेके हुआ था अभी उसके बाद ही क्लेर बताब ने एक उस भैंसबोर का गाउं का है और दूसरा है तिल्दा ने औरा में चट आउट करके गाउं है वहां से बरात आई थी बरात